Hey guys, hi, this is Abhishek, master teacher of physics at Vedantu. कैसे चल रही बच्चों जिंदगी, कैसे हो मेरे शेरो शेरियो? Welcome to धमाकेदार सेशन। आज का हमारा टॉपिक काफी इंटरेस्टिंग है और वो है कि भाई formula to crack competency based questions क्या होता है। मतलब आप क्या फॉर्मूला इस्तेमाल कर सकते हो जिसके थ्रू आपके हर एक कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस सॉल्व हो जाए आराम से। लेकिन सबसे पहले आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि सर ये जरूरत क्यों है, why is it important? The answer to this question is very very simple कि भाई बोर्ड एग्जामिनेशन में पूरे मार्क्स लाने हैं, उसके लिए सबसे पहला चीज ये कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस करना ही पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी ही करनी पड़ेगी इसकी। क्यों करनी है सर? क्योंकि इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भाई आपका कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस का जो परसेंटेज है अभी जो बोर्ड एग्जामिनेशन में आता है वो पचास प्रतिशत है। समझ रहे हो आप? यानी कि अस्सी मार्क्स के पेपर में चालीस मार्क्स का जो सवाल होगा वो आपके कॉम्पिटेंसी से होता है। तो इसी वजह से आपको समझ में आना चाहिए भाई कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस होते क्या है, उनको सॉल्व कैसे किया जाता है। बट don't worry, इस वीडियो के एंड में आपको समझ में आ जाए कि भाई कितना आसान है इसको सॉल्व करना, how how easy it is, है ना। तो let me get it started. तो इस वीडियो को एंड तक देखना ताकि आपको इस बारे में पूरा इंफॉर्मेशन मिल जाए। तो चलिए मैं शुरू करता हूं और पहले मैं आपको ये समझा देता हूं कि भाई कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस होते क्या क्या और किस प्रकार के आपके आते हैं और चालीस मार्क्स से पेपर में कैसे आएगा। और देखो अगर आपका मिड टर्म्स हो रहा है, प्री बोर्ड हो रहा है या बोर्ड एग्जामिनेशन हो रहा है, चालीस मार्क्स का तो कॉम्पिटेंसी बिल्कुल बनना चाहिए, क्योंकि वही cbse का फॉर्मेट है। चाहे आप नाइन्थ में हो, टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो इसको ध्यान से देखो। So what is the formula? Formula से पहले आपको बता देता हूं कि भाई कॉम्पिटेंसी होता क्या है, ठीक है। आपके कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन में क्या बताया था कि भाई चालीस मार्क के सवाल आते हैं ना, चालीस, फोर्टी मार्क्स आपके आने चाहिए, क्योंकि fifty percentage competency based questions होती है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में, फिफ्टी परसेंटेज। अब ये चालीस मार्क्स में जो सबसे पहला बीस मार्क्स है ना, ट्वेंटी मार्क्स है, ये आपको मिलता है एमसीक्यू से। कहां से मिलता है? एमसीक्यू से, जो आपके सेक्शन ए में होता है, ठीक है। सेक्शन ए आपने देख लिया होगा, आपके पीरियोडिक टेस्ट में मिड टर्म्स में आने वाले होंगे या पीरियोडिक टेस्ट में आ चुका होगा। सेक्शन ए होता है जिसमें आपके सोलह सवाल होते हैं, सिक्सटीन क्वेश्चंस होते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, है ना, सिक्सटीन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं, यानी कि एक सवाल होता है, चार ऑप्शंस होते हैं। और उसके अलावा फिर चार सवाल होते हैं आपके, फोर क्वेश्चंस होते हैं आपके एसर्शन एंड रीजनिंग से। किससे बेटा? एसर्शन एंड रीजनिंग से, जहां पर ऐसे सवाल आते हैं कि भाई एसर्शन दे दिया गया है, रीजन दे दिया गया है, फिर आप बताइए एसर्शन रीजन दोनों सही है क्या, एसर्शन सही है रीजन फॉल्स है, एसर्शन सही है रीजन भी सही है क्या, रीजन सही है एक्सप्लेनेशन एसर्शन का। जो वो चार ऑप्शंस होते हैं वो आपको क्लियर करना होता है इन चार सवालों में, और ये आसान होते हैं, कॉन्सेप्ट पता है तो, बट ठीक है हम बताएंगे कि भाई फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके बीस मार्क्स आपको पूरे यहाँ पर मिल गए, सोलह सवाल आपके ऑब्जेक्टिव और चार क्वेश्चन आपके एसर्शन रीजनिंग। हालांकि एसर्शन रीजनिंग भी आपका ऑब्जेक्टिव ही है। ट्वेंटी मार्क्स हो चुके हैं, ठीक है। इसके बाद आपका सेकंड कैटेगरी आता है आपका बारह मार्क्स का, ठीक है, ट्वेल्व मार्क्स का आता है, और ये होता है आपका सेक्शन ई। क्या होता है भाई? Section E. Section E में हर सवाल चार चार मार्क्स के आते हैं, तीन ही सवाल होते हैं। एमसीक्यूज तो आपके बीस सवाल होते हैं, हर सवाल एक एक मार्क का होता है ना सेक्शन ए में, इसलिए बीस सवाल होते हैं, ट्वेंटी क्वेश्चंस होते हैं। मैं थोड़ा सा यहाँ पे लिख भी देता हूँ कि भाई ट्वेंटी क्वेश्चंस होने चाहिए।
20 क्वेश्चंस होते हैं और सेक्शन ई में सिर्फ और सिर्फ 3 क्वेश्चंस होते हैं, हर सवाल 4 मार्क का होता है, ठीक है। और इसमें आपको, अ, you know 3 ही सवाल मिलेंगे और ये तीनों के तीनों होंगे कैसे? ये होंगे केस बेस्ड क्वेश्चंस। कैसे होंगे बेटा? Case based questions. ये केस बेस्ड क्वेश्चंस क्या होता है भाई? केस बेस्ड, अ, सबसे सिंपल एग्जांपल होगा जैसे आपको इंग्लिश और हिंदी में आती है पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस, है ना, जहां पर आपको अपठित गद्यांश, अनसीन पैसेज दे दिया जाता है और पैसेज पढ़कर आपको जवाब देना होता है। और वैसे ही आपको हिंदी में आती है अपठित गद्यांश, यहाँ पर आपको पैसेज गद्यांश पढ़कर आपको जवाब देना होता है। वैसे ही काव्यांश भी होती है, अ, अन, अ, अनसीन पोएम्स भी होती है जो आपको दिया जाता है, देखकर जवाब देना होता है। वैसे आपको, अ, चीजें आती है, बस अलग बात है कि भाई मैथ्स हो जाए, साइंस हो जाए, तो इसमें चीजें और हो सकती है डिफरेंट, जैसे कोई ग्राफ दे दिया, कोई डायग्राम दे दिया, अ, कोई लैब एक्सपेरिमेंट दे दिया, है ना, अ, कोई चार्ट दे दिया। और वैसे अगर एसएसटी की बात करें, कोई फ्लो चार्ट दे दिया, टाइमलाइन दे दिया, मैप दे दिया, और रिवर्स का या तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ, uh, सॉइल का you know क्या कहते हैं डायग्राम दे दिया। वैसे बायो में भी डिफरेंट डिफरेंट चीजें, तो ये सारी चीजें आपके साइंस, मैथ्स, एसएसटी वगैरह में हो सकते हैं। इंग्लिश हिंदी में तो फिर वही बात है, फिर आपको अपठित गद्यांश वगैरह चीजें आएंगी, लेकिन साइंस, मैथ्स, एसएसटी में ये इशू हो जाती है, ठीक है। तो ये हो गया आपके 12, तो कितने मार्क्स हो गए भाई? 20 प्लस 12, 32 मार्क्स के हो गए। अब बारी आती है आपके आखिरी 8 मार्क्स की। ये जो लास्ट 8 मार्क्स है ना, ये थोड़ा सा ट्रिकी है बेटा। 8 मार्क्स आपके आने वाले हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चंस, ठीक है। अब ये सब्जेक्टिव क्वेश्चंस कहीं से भी हो सकते हैं, वो 2 मार्क के सवाल भी हो सकते हैं, 3 मार्क के सवाल भी हो सकते हैं, 5 मार्क के सवाल भी हो सकते हैं, we don't know, it could be from anywhere, anywhere, ठीक है। बस 8 मार्क का आपको आ जाना चाहिए। ज्यादातर जो मैंने देखा हुआ है वो 3 मार्क का, 2 मार्क का ऐसे कॉम्बिनेशन में आता है, ठीक है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन में जहां पर कॉम्पिटेंसी आती है। कूल बेटा। अब देखो, अब आपको समझ में आया कि भाई कॉम्पिटेंसी का पैटर्न क्या होता है, लेकिन अब तक समझ नहीं आया कि कॉम्पिटेंसी ही क्या होती है, ये सबकी जरूरत क्या है, क्यों cbse इसे 50% पे रखे हुए हैं। ये वो सवाल होते हैं बेटा जिनको आपको ना याद नहीं कर सकते हो आप, मतलब याद करके बेसिकली अगर मैं कहूं तो ये सवाल जो है ये मेमोरी बेस्ड नहीं होते हैं, ये मेमोरी बेस्ड नहीं होते हैं। यानी कि जैसे आपको एग्जांपल में देता हूं कि अगर मैं आपसे पूछूं एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का डेफिनेशन बताइए, तो आप झट से याद करोगे। तो ये डेफिनेशन बेस, ये याद करने के बेसिस में हो गया ना। अगर मैं आपको नाइन्थ ग्रेड के सवाल पूछूं भाई सेकंड लॉ ऑफ मोशन बताइए, तो ये याद करके आप लिखते हो। वो याद करके लिखने वाले सवाल भी आपके 30% होंगे, मेमोरी बेस्ड सवाल भी 30% होंगे पेपर में, और 20% आपके न्यूमेरिकल्स भी होंगे, ठीक है। और ये cbse का फॉर्मेट है, और मैं अपने जेब से कुछ भी नहीं बोल रहा, अपने दिमाग से कुछ नहीं बोल रहा, सब cbse का फॉर्मेट है। cbse का सिलेबस जब आप डाउनलोड करोगे ना, उसी के एंड पेज पे कोर्स स्ट्रक्चर लिखा होगा, कोर्स स्ट्रक्चर नाम का लिखा होगा, जिसके ऊपर मैंने सेशंस करवाए हुए हैं, उस, उसी में ये सारी चीजें लिखी हुई है। तो न्यूमेरिकल्स आपको 20% आनी चाहिए, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन 30% आनी चाहिए, जो बाकी 50% है उसमें कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन होना चाहिए। जो भी थियरी हो सकता है और न्यूमेरिकल्स भी हो सकता है, फर्क नहीं पड़ता। लेकिन ये वो सवाल होते हैं जहां पर वो एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं कि डायरेक्ट कट टू कट सवाल नहीं होंगे, आपको कॉन्सेप्ट आना चाहिए, कॉन्सेप्ट के बेसिस में जब आप जवाब दोगे आ, आ, मतलब सवाल देखोगे तो आप जवाब दे पाओगे आराम से। But let me very honest with you guys, मैं आपको ये सब कह के बिल्कुल नहीं डराना वाला। मैं आपको सिंपल तरीके से कह देता हूं, पेपर में ये कुछ भी हो, paper is going to be extremely easy बेटा। पेपर बहुत बहुत इजी होगा। मैंने बहुत चैनल में ऑलरेडी देख लिया कि बच्चों को डराना शुरू कर दिया। मैं आपको सिंपल तरीके से कहना चाहता हूं, paper is going to be extremely easy, आपको बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। और ये कॉम्पिटेंसी क्वेश्चंस वगैरह सब चीजें ना, मतलब बेतुकी की बातें हैं। अगर आपका कॉन्सेप्ट स्ट्रांग है, अब आप क्या देखने के आए आज भाई फॉर्मूला क्या है कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस का, let me tell you there is only one single formula and the formula is guys concept strong करो। जैसे आप अपना कॉन्सेप्ट स्ट्रांग करोगे ना, सवाल का वैरायटी जो भी आप फोड़ दोगे। और इनफैक्ट कॉम्पिटेंसी के आने के बाद तो भाई पिछले दो साल से मैं देख रहा हूँ पेपर का लेवल और ईजी हो गया है। So you don't have to worry, क्योंकि आपके पास चार ऑप्शंस भी हैं, एसेशन रीजनिंग भी आराम से हो जाता है, केस बेस्ड क्वेश्चन में पैसेज पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ती, केस बेस्ड क्वेश्चंस में पैसेज को पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि डायरेक्ट सवाल आपको लगता है कि देखकर कि भाई क्या लिखा हुआ है, वो सवाल का जवाब ऐसे आ जाता है। करंट का फॉर्मूला ये सीधा लिख दो, इतना ईजी सवाल आता है ना केस बेस्ड क्वेश्चंस में, you will be like wow amazing. Problem होती है सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के जो आठ मार्क के सवाल होते हैं, वो भी अगर आपका कॉन्सेप्ट स्ट्रांग है तो you are good to go. And that is all I want to tell you कि भाई you understand what competency is, you understand where and all competency will come, and you just know that if your concept is strong you are going to kill it. Just believe in yourself. ठीक है बेटा, ये क्लैरिटी मिल गई, आप जल्दी से इसका फोटो ले लो। आगे बढ़ता हूं तो फॉर्मूला में मैंने आपको बता दिया, कॉन्सेप्ट स्ट्रांग करो और उसके बाद क्या गलतियां नहीं करनी है। सवाल को अच्छे से पढ़ना, अंडरस्टैंड करना, वक्त है तो दो बार पढ़ना, क्योंकि सवाल गलत होने की वजह से मैक्सिमम मार्क्स कटते हैं बच्चों के। सवाल पढ़कर ठीक से नहीं पढ़ा जिसकी वजह से गलत हो गई। जैसे आप लोगों ने कितनी बार किया होगा, सवाल में पूछा होगा भाई which of them is not the variety of you know something like that, जहां पर नॉट वाले सवाल आ जाते हैं, कितनी बार आपने गलती की होगी, गलती की हो तो कमेंट्स में बताओ मेरे को। You understand what I am trying to say, right? तो ऐसे जहां पर जिन सवालों में नॉट वाला क्वेश्चन आता है तो आप परेशान होते हैं, नॉट देखते नहीं हो गलती से और सीधा जवाब दे देते हो, करेक्ट है। वैसे तो read the question very carefully, look for keywords in the questions. आपके you know सवालों में ही जवाब होगा, तो वो कीवर्ड्स को पकड़कर जवाब देने की कोशिश करो अगर आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो, और कॉन्सेप्ट पता है तो उन कीवर्ड्स का इस्तेमाल करने की कोशिश करो जवाबों में। और आखिरी, last but not the least, cut down wrong options immediately. जहां पर आपको लगता है कि भाई जैसे सेक्शन ए आ गया, एमसीक्यूज आ गए, तो आपने देखा कि भाई इन चार ऑप्शंस में एक दो तो बिल्कुल नहीं है, तो उनको काटते जाओ, उनको एलिमिनेट करते जाओ और बाकी दो ऑप्शंस पे कॉन्सेंट्रेट करके सोचो, कीवर्ड से मैच करते हुए सोचो। अगेन अगर आपका कॉन्सेप्ट स्ट्रांग नहीं है तो, कॉन्सेप्ट स्ट्रांग है बेटा तो इन सब की कोई चिंता मत करो, बस पढ़ते जाओ, आगे बढ़ते जाओ, फोड़ दोगे, सिंपल एज that. ठीक है, अब आगे बढ़ने से पहले I would like to tell all of you guys very one simple thing कि भाई इसी चीज के प्रैक्टिस के लिए, जहां पर आपके मिड टर्म्स की प्रैक्टिस हो जाए, प्री बोर्ड्स की भी हो जाए, बोर्ड एग्जामिनेशन की प्रैक्टिस हो जाए, क्लास नाइन की भी आपकी प्रैक्टिस हो जाए, मैं क्लास इलेवन की भी प्रैक्टिस हो जाए, मैं आपको ये कहता हूं कि भाई आप सीधा हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको मिल जाएगा सिंपल से भाई आ, हमारे पांच मॉक पेपर्स, आपको पांच मॉक पेपर्स मिल जाएंगे। ठीक है, हर सब्जेक्ट के आपको मिल जाएगा साइंस, एसएसटी, मैथ, और इंग्लिश आपको मिल जाएंगे। ये, ये सारे के सारे मॉक पेपर्स मिल जाएंगे, पांच पांच सारे सब्जेक्ट्स के, जिसमें एग्जैक्ट सेम फॉर्मेट में जो cbse का है 50% कॉम्पिटेंसी के साथ इन डिटेल सोल्यूशन 80 मार्क का पेपर हमने बनाकर रखा हुआ है, एब्सोल्युटली फ्री। आप जाइए प्रैक्टिस करने के लिए, उसको उठा ले जाइए, सिंपल, कुछ नहीं चाहिए और फ्री एकदम, ठीक है। जाओ क्लिक करो लिंक पे, लिखा होगा Mid-Term FREE RESOURCES करके लिंक लिखा होगा, क्लिक करिए, साइन अप करने के लिए बोलेगा। गूगल के थ्रू तीन, अ, मिनट में, तीन सेकंड में, सॉरी, तीन मिनट, तीन सेकंड में वो लॉ-, लॉग इन हो जाएगी। और उसी शीट में बहुत सारे और रिसोर्सेज भी होंगे जो आप उसको छानबीन कर सकते हो, अ, जैसे, अ, प्रीवियस ईयर पेपर्स सोल्यूशन के साथ वगैरह चीजें मिलेंगी। उसी शीट में हम इस साल हर एक बच्चों को अपडेट करते जाएंगे, चीजें ऑटोमेटिकली अपडेट होती जाएगी। तो एक बार अगर आप वो शीट डाउनलोड कर लेते हो ना, तो फिर वो जिंदगी भर चलता जाएगा। तो make sure that you getting it done today buddy, don't wait it, ठीक है। अच्छा लगा तो लाइक करो इस वीडियो को, शेयर करो इस वीडियो को, सब्सक्राइब करो इस चैनल को, और भाई कमेंट्स बता के जाना कि भाई कॉम्पिटेंसी से रिलेटेड डर चला गया कि नहीं, ठीक है। Bye people, take care, peace.